कांक्रिस अग्रेनेत राहूल गांदी मातलार तुनारो तर्क समंचना लाइव चुता नफरत का बाजार खोल रखा था वहाँ हमने उसके अंदर जाकर महबत की दुकान खोली है और यही हम करते जाएंगे भाईयों और बेहनों हिंदुस्तान में Union Territories को स्टेट बनाया गया था स्टेट को बाटा गया था मध्यप्रदेश को बाटा चत्यसगड़ बना बिहार को बाटा जारकन बना आंदरा को बाटा तेलेंगाना बना मगर हिंदुस्तान की हिस्ट्री में बें कभी भी स्टेट को Union Territory में नहीं बदला गया था पहली बार एक स्टेट के लोगों से उनका हक छीन कर उन्हें Union Territory में बदला गया था यह आपके साथ हुआ है और यह आपके साथ अन्याय हुआ है आपका जो लोक्तंत्र है आपकी लोकतंत्र का जो हक है वो आपसे छीना गया था और इसलिए हम चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी आपको स्टेट हुड वापिस मिले आपका जो हक है वो आपको वापिस मिले और एक बार फिर आप एक स्टेट बनो ये हम चाहते थे कि चुनाव से ये काम पहले हो बीजेपी ने नहीं किया अब हम चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी आपका स्टेट उर्ड आपको वापिस दिया जाए और मैं आपको ग्यारंटी करके दे रहा हूँ मैं बता रहा हूँ कि सबसे पहले बीजेपी पर हम गबाव डालेंगे प्रेशर डालेंगे कि यह आपको फिर से अपना स्टेटूड वापिस दें और अगर यह आपको स्टेटूड वापिस नहीं देंगे तो मैं आपको गैरंटी करके कह रहा हूं हम आपको आपका स्टेटूड वापिस देंग क्योंकि यह आपका हक है यह आपका लोग तंत्रिक हक है और यह आपको वापिस देना ही पड़ेगा बाई और मैंनों कर्रा साब ने अभी कहा कि यहाँ पे पहले हम्टी की फैक्टरी होती थी पूरे देश में ऐसी फैक्टरिया नरेंद्र मोधी जी ने बीजेपी ने बंद की है प्राइवटाइज की है दो तीन अरब पतियों के लिए यह काम करते है पच्चिस लोगों के लिए इन्होंने सोला लाख करोड रुपे कर्जा माफ किया है गरीबों के लिए, किसानों के लिए, मजदूरों के लिए, स्टूडेंस के लिए, महिलाओं के लिए यह कर्जा माफ नहीं करते है अरब पतियों के लिए यह लाकों करोड रुपे कर्जा माफ करते है गलत GST लाए, नोट बंदी की और जो चोटे वियापारी थे, चोटे बिजनसेश थे, स्मॉल और मीडियम बिजनसेश थे, उन सब को इन लोगों ने बंद किया नतीचा ये है कि आज हिंदुस्तान में और जमु कश्मीर में युवाओं को रोजगार नहीं मिल सकता है आप कहीं भी ढूंड लो, जमु कश्मीर में ढूंड लो, बाकी हिंदुस्तान में ढूंड लो, आपको रोजगार नहीं मिल सकता है कोई भी डिग्री ले लो कॉलिज की डिग्री ले लो युनिवर्सिटी की डिग्री ले लो एंजिनियर बन जाओ, डॉक्टर बन जाओ मगर आपको रोजगार नौकरी नहीं मिल सकती ये नरेंद्र मोधी जी की देन है ये इनकी पॉलिटिक्स है और लंबे लंबे भाशन करते हैं उल्टी सीदी बात करते हैं मन की बात करते हैं मगर काम की बात करना इनको नहीं आता है काम की बात क्या है? काम की बात है कि बेरोजगारी हटाओ महंगाई कम करो युवाओं को विजन दो जम्मू कश्मीर को स्टेट हुट दो ये काम की बाते हैं ये चीज़े नरेंद्रमोदी नहीं बोल सकते वो 24 गंटा मन की बात बोलते रहते हैं और आजकल कोई उनकी मन की बात सुनने वाला है नहीं किसी का मूड नहीं है सही बोल रहा हूँ ना और जम्मू कश्मीर से उन्होंने सिर्फ आपका लोगतंत्रिक हक नहीं शीना जो भी पहले आप डिसिजन्स लेते थे चाहे वो विकास के डिवेलपमेंट हो विकास के डिसिजन्स हो युनिवर्सिटी, कॉलेजिज, शिक्षा के डिसिजन्स हो स्वास के decision हो पहले ये सब आप लोग MLA चुन कर लेते थे आज कल ये जो decisions है आप लोग नहीं लेते हो बाहर के लोग आकर आपके लिए ये decisions ले रहे हैं यहाँ पे यहाँ पे राजा बैठा रखा है Lieutenant Governor है वो राजा है वो बाहर का है वो जमू कश्मीर का नहीं है और जमू कश्मीर के लोगों के दिल में जो है जो विकास जमू कश्मीर के लोग चाहते हैं ये वियक्ति करी नहीं सकता है इसको मालूमिनी कैसे करना है इसलिए हम चाहते हैं कि एक बार फिर जमू कश्मीर के लोग अपने नेता चुने, अपने MLA चुने, अपनी सरकार चुले और अपना विकास का काम जमू कश्मीर के लोग अपने आप फिर से करना शुरू करें इसलिए हम आपको स्टेट होड वापिस देना चाहते हैं रोजगार के बारे में मैं थोड़ा सा कहना चाहता हूँ हमारे मैनिफेस्टों में हमने कहा है कि एक लाख सरकारी रोजगार हम आपको भर के दिलवा देंगे जो आज खाली पड़े हैं तीन हजार पांच सो रुपे हर महीना अनिम्प्लॉइम्मेंट अलावंस इंडिया गटबंदन की सरकार आपको देने जा रही है महिलाओं के लिए तीन हजार रुपे हर महीने और पांच लाख रुपे का लोन जो महिला सेल्फ हेल्प गूरूप में शामिल है उनके लिए हर तैसील में मोबाइल क्लिनिक और हर डिस्ट्रिक्ट में सूपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल खोलने का काम हम करने जा रहे हैं और जैसे हमने राजिस्तान में हेल्थ इंशॉरंस का स्कीम दिया था वैसे ही हम यहाँ पे 25 लाख रुपे तक का हेल्थ इंशॉरंस आपको देने जा रहे हैं और हर परिवार को 11 किलो चावल हमारी सरकार देने जा रही है बाईयों और बेहनों सबसे बड़ा मुद्दा आपकी स्टेटूट का है और हम आपको गैरंटी के कह रहे हैं कि जमू कश्मीर के लोगों को स्टेटूट मिलेगा अगर बीजेपी नहीं देगी तो हम आपको स्टेटूट आपका देने जा रहे हैं कर्रा साब के बारे में थोड़ा कहना चाहता हूँ जब लोग कॉंग्रेस को छोड़ कर जा रहे थे कब कर्रा साब कॉंग्रेस पार्टी में आई थे और ये दबते नहीं हैं डड़ते नहीं हैं इनको आप पूरा समर्थन दीजिए इनको आप जिताईए और विधान सबा में पहुचाईए आप सब का और आप जानते हो मेरी आपके लिए फिलिंग्स आप जानते हो मुझे दोराने की जरूरत भी नहीं है जब भी आपको मेरी जरूरत होगी आपको सिर्फ कहना है आपको हुकम करना है और मैं यहाँ आपके सामने आपके सामने यहाँ आ जाओंगा जो भी आप पार्लिमेंट में मुझसे उठवाना चाहते हो, बुलवाना चाहते हो, आप मुझे ओडर दो, हुकम दो, मैं आपके लिए करने को त्यार हूँ और आप जानते हो मेरा आपके साथ जमू कश्मीर के लोगों के साथ कैसा रिष्टा है पुराना रिष्टा है, राजनेतिक रिष्टा नहीं है, दिल का रिष्टा है, खून का रिष्टा है, मुझबत का रिष्टा है आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद और खास्तोर से जो महिलाएं आई हैं आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जैहिंद अब मैं आपकी तरफ से राहुल जी को यहां से जो इनने कहा अपने जजबात बताए अपना रिश्टा बताया, खून का रिश्टा बताया, प्यार का रिश्टा बताया, आप लोगों की तरफ से उनको जो हमारे कशमीरी भाई अधूरे हैं उनको मैं पूरा यहां से कशमीरी बना के भीज रहा हूँ झाल बताझा उन्हार भार को राखना झाल प्रबको प्रप्ट भार झाल झाल झाल